hello friends, दोस्तों आप सभी कैसे हैं? तो दोस्तों आज मैं आप सभी के सामने लाई हूँ mooli ka lachha, जो कि बहुत ही झटपट बन जाता है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसे किसी के भी साथ खा सकते हैं, खाना के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी से भी इसको बना के खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं mooli ka lachha. उसके लिए मैंने यहाँ पे एक मूली ले ली है, उनको बीच में से मैंने काट लिया है। तो इसको मैंने वॉश भी अच्छे से कर ली है दोस्तों। और यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च ले ली है, बारीक कटा हुआ धनिया है और ये दो टमाटर ले लिए हैं। अब इनको मैं बारीक चॉप कर लूँगी टमाटरों को और हरी मिर्च को भी। तो चलिए सबसे पहले हम मूली किस लेते हैं किसनी की सहायता से। आपको कुछ सब्जी नहीं समझ में आ रही है, सब्जी अच्छी नहीं लग रही है, तो दोस्तों आप इसको रोटी के संग खाली भी खा सकते हैं, काफ़ी अच्छी लगेगी दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए हम किसनी की सहायता से सारी मूली को इसी तरीके से किस लेंगे, ये देखिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सारी मूली किस ली है। अब इसमें हम हरी मिर्च और टमाटर डाल देंगे। तो मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ दोस्तों आपके अपने channel Renu the kitchen channel. अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो देखिए टमाटर डाल के हमने इसको मिला लिया है। इसमें थोड़े से टमाटर मेरे को कम लग रहे हैं तो थोड़े से और डाल देती हूँ। देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है हमारी ये mooli ka lachha. तो खाने में काफ़ी अच्छी लगेगी दोस्तों, आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसको मैं करूँगी एक प्लेट में सर्व। इसमें दोस्तों मैंने नमक नहीं डाला है, आप नमक डाल के खा सकते हैं, काफ़ी अच्छी लगेगी। अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.